बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं लेके आई हूँ आपके लिए tortilla wraps, सैंडविच, कुछ भी कह सकते हैं आप लोग। इसके लिए कुछ वेजिटेबल्स ये मैंने स्क्रीन पे लिख दी हैं, आप पिक्चर शॉट ले लें। और ये वेजिटेबल्स हैं, जो भी घर में इजीली अवेलेबल हों वो ले लें। चिकन को आप क्यूब्स में कट कर लें, बोनलेस चिकन लेके उसको क्यूब्स कट कर लें। इसको मैंने थोड़ा चिकन को सिर्फ थोड़ा सा सिरका डाल के इसको वॉश कर लिया था। अब इसमें नमक डालें, ऑयल डालें और इसके साथ आप कोई सा भी टिक्का बोटी मसाला कुछ भी इसमें डाल सकते हैं इसको, इसका फ्लेवर इन्हेंस करने के लिए। अच्छे से इसको मिक्स करते जाएं। आप इसमें थोड़ा पानी डाल के भी इसको अच्छे से कुक कर सकते हैं, लेकिन मेरी चिकन के जो पीसीज़ हैं या बोटियां हैं वो छोटे-छोटे पीसीज़ हैं, ये जल्दी कुक हो जाएगा। ये देखिए, ये, ये अगर आप पानी के साथ बनाएंगे तो वो, आ, ये इसका कलर देख रहे हैं, ये ऐसा ऐसा होगा, और विदाउट पानी बनाएंगे तो वो बारबेक्यू स्टाइल होगा। अब इसके बाद इसमें कलर आना शुरू हो जाएगा थोड़ा। ये देखें, चिकन ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। अब चलते हैं दूसरी तरफ। अब इसकी सॉस रेडी कर लेते हैं। लेते हैं एक बाउल और उसमें डालेंगे हम मायोनीज़। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा कितनी लेनी है, कितने आपके पास सैंडविच है, कितने wraps आपने बनाने हैं, उस हिसाब से आप रख लीजिएगा। इसके बाद हम सेकंड इंग्रेडिएंट्स ले लेंगे केचप। ये है चिली सॉस। इन इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। इसके साथ आप मस्टर्ड सॉस भी डाल सकते हैं, मेरे पास अवेलेबल नहीं है इसलिए मैंने नहीं डाली। अगर डालनी हो तो आप एक टेबलस्पून मस्टर्ड सॉस डाल लें।
इसको करते हैं एक साइड पे। वेजिटेबल्स हमने ऑलरेडी पहले ही कट करके रख दी हैं, जैसे कि ये चिकन हमने ठंडा होने के लिए रखा था। इसको छोटा छोटा करके पतला पतला करके कट कर लें या रेशे कर लें, जैसे आपको इजी लगे कर लें। अभी ये, अभी भी ये बहुत गर्म है। ये देखिए जी, दूसरे शेफ़ मेरी बेटी आ चुकी है इसको कट करने। उसकी अपनी नाइफ़ है, क्योंकि ये इतनी शार्प नहीं होती, इसलिए वो यूज़ कर लेती है। ये ये है धनिया पुदीने की चटनी, इसकी recipe मैं दे चुकी हूँ। ये है पराठा चपाती, क्योंकि मुझे वो नहीं मिला था, tortilla wraps नहीं मिले थे, तो मैंने ये ले लिया। इसे बनाना सिखा दूँगी आपको अगर वो ना मिले तो। ये चपाती भी आप ले सकते हैं, फ्रोज़न चपाती वाले। और ये बहुत पतले से हैं, टॉर्टिला टाइप ही हैं, बिल्कुल पतले से हैं। देखें बस लाइट से ये देखें बबल्स बनना शुरू हो जाएं तो ये मिक्स। अब हमने वेजिटेबल्स को मिक्स कर लिया, सब वेजिटेबल्स को एक यकजान कर लें आप एक जैसा। अब एक रैप लें, ये देखें दोनों साइड से कुक किया हमने। इसके ऊपर पहले सॉस लगाएंगे, सॉस लगा के इसको इस पे चिकन फिल करेंगे। आप अपनी मर्ज़ी के साथ कम या ज़्यादा चिकन लगा सकते हैं। ये सैंडविच स्कूल्स के लिए भी बहुत अच्छे हैं, lunch box के लिए बहुत अच्छे हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। ये मिंट चटनी है, इसको रैप करते हैं। रैप करने के बाद इसको थोड़ा टोस्ट कर लें। जब ये अच्छी त, अच्छी तरह विजिबल हो जाए इसकी लाइंस, तो इसका मतलब है ये कि हार्ड होके वो स्टक हो जाएगा। ये देखें, अब इसको दूसरी तरफ से भी कर लें। ये देखें कितनी अच्छी लग रही हैं लाइनें। और इसके इसकी वजह से इसका जो टेस्ट है ना वो भी बारबेक्यू फ्लेवर आता है और बहुत अच्छा टेस्ट लगता है। ये देखें जी, एक लास्ट लुक है। उम्मीद करती हूँ आपको डिश पसंद आएगी। अपनी दुआओं में याद रखिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।